कमर 45 इंच कमर दोस्तों, जहां पर ये घूमेगा वहां पर ले जाके इसको पिन अप कर लेंगे दोस्तों। ठीक है, चोली अपनी है ना 7 इंच की बनेगी और योक जो रहेगा ना दोस्तों 4.5 इंच का बनेगा इसका। हेलो दोस्तों, देखिएगा आज हम इस ब्लाउज की कटिंग करेंगे। दोस्तों ये ब्लाउज एक कस्टमर का ब्लाउज है, काफ़ी हैवी साइज का ब्लाउज है दोस्तों। दोस्तों एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, अगर आप लोगों के शॉप में या आप लोग अगर इस टाइप के हैवी साइज के ब्लाउज बनाते हैं तो बड़ी प्रॉब्लम जाती है कि इस ब्लाउज को कटिंग किस तरीके से करेंगे और बनाएंगे किस तरीके से कि इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। दोस्तों एक चीज़ मैं बताऊं, अधिकतर यूट्यूबर जो रहते हैं जो ब्लाउज की कटिंग आप लोगों को बताते हैं वो बॉडी फॉर्म पर या बॉडी मेजरमेंट पर ही ब्लाउज की कटिंग बताते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग टेलर की शॉप चला रहे हैं और अगर आप लोगों के पास इस तरीके से ब्लाउज आते हैं तो काटने के लिए बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो दोस्तों एक चीज़ देखिएगा, ये ब्लाउज किस तरीके से कटेगा। तो इसका पहले नाप उतारेंगे, तो नाप उतारने के लिए दोस्तों देखिएगा इसका चेस्ट इस तरीके से नापेंगे। देखिएगा दोस्तों चेस्ट ये 24 इंच आ रहा है, मतलब इसका चेस्ट 48 इंच चेस्ट है दोस्तों। काफी हैवी साइज है, 50 में 2 कम। वैसे दोस्तों अगर इसकी कमर नापते हैं तो देखिएगा इस तरीके से हम कमर नापेंगे, ऐसा राउंड पूरा, ये देखिएगा ऐसा पूरा टेप को पूरी तरह कमर की पट्टी में ऐसा राउंड घुमाकर दोस्तों नापेंगे ना, तो दोस्तों देखिएगा कमर 45 इंच कमर दोस्तों। वैसे अगर दोस्तों उसकी लेंथ नापेंगे ना दोस्तों, देखिएगा इसकी लेंथ दोस्तों देखिएगा 13.5 इंच लेंथ आ रही है, लेकिन अपने को 14 इंच लेंथ बनानी है इनकी। और ये गले का डीप हो गया दोस्तों 10 इंच का पीछे का। और दोस्तों अगर इसकी हम 80 नापें, ये देखिएगा अगर 80 की लंबाई नापेंगे ना दोस्तों, देखिएगा 7.5 इंच 80 की लंबाई है। और वैसी इसकी जो मोहरी ना दोस्तों देखिएगा इसकी मोहरी 18 इंच मोहरी है दोस्तों, ठीक है। वैसे ये बगल के पास से अगर इसको सीधा अगर नापते हैं तो देखिएगा यहाँ भी 18 इंच आ रहा है, मतलब 9 का 18, नहीं दोस्तों ये 9.5 इंच आ रहा है, ये देखिए 19 इंच यहाँ पर आ रहा है ये, ठीक है। और अगर इसका पूरा राउंड आर्मोल नापते हैं दोस्तों, ये देखिए इस तरीके से अगर पूरा राउंड आर्मोल नापेंगे ना दोस्तों, देखिएगा आर्मोल दोस्तों 10.5 इंच मतलब 21 इंच का आर्मोल है दोस्तों। इसको इस तरीके से आर्मोल नापेंगे दोस्तों। अगर ब्लाउज का अगर हम फ्रंट नापते हैं और चोली नापते हैं ना दोस्तों, देखिएगा सबसे पहले हम क्या करते हैं, ब्लाउज को इस तरीके से हम जमा कर दोस्तों शोल्डर से देखिएगा शोल्डर से योक की अगर लंबाई नापते हैं ना 12 इंच योक की लंबाई है। और अगर चोली नापते हैं ना दोस्तों, देखिएगा 7 इंच की चोली है।
और सामने का गला अगर नापते हैं तो 7.5 इंच का गला है दोस्तों। इसके अंतर्गत में अपन इस नाप के अनुसार इस ब्लाउज की कटिंग करेंगे। तो ब्लाउज की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम बैक पल्ले की कटिंग करेंगे। तो बैक पल्ले की कटिंग दोस्तों हम नए फार्मूले के अनुसार ही कटिंग करेंगे। देखिएगा किस तरीके से कट करेंगे। पहले एक पेपर में इस तरीके का अगर एक पेपर हम लेकर इसकी बैक पल्ले की हम कटिंग करेंगे ना दोस्तों, फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। देखिएगा मैं किस तरीके से इस नाप को आप लोगों को जमा कर बताता हूँ कि हैवी साइज ब्लाउज में बैक पल्ले की कटिंग कैसे होगी। देखिएगा लेंथ 14 है तो हम 15 इंच में हम पहले एक निशान लगाएंगे दोस्तों। ये अपना शोल्डर का निशान होगा दोस्तों, एक लाइन खींच लेते हैं शोल्डर के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज देखिएगा, इनका जो शोल्डर है ना दोस्तों 15 इंच का शोल्डर है दोस्तों, इनका 15 का शोल्डर है तो 7.5 का हम आधा इंच बढ़ाकर 16 इंच में लेंगे। और दोस्तों वैसे यहाँ पर जितना शोल्डर रहता है उसका आधा में आधा इंच कम कर कर अभी हम 7 इंच में निशान लगाएंगे दोस्तों, है ना। यहाँ से एक लाइन खींचकर दोस्तों इसको इस तरीके से दोस्तों देखिएगा एक बॉक्स बना लेंगे। दोस्तों अभी अपन चेस्ट नहीं नापेंगे, कमर नापेंगे दोस्तों। तो कमर दोस्तों देखिएगा 45 इंच कमर है, मतलब इसका 1/4 होगा 11.5 इंच। देखिएगा 11.5 में एक निशान लगाएंगे दोस्तों। और इसमें हम डॉट की मार्जिन नहीं देंगे दोस्तों। इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो 1.5 इंच की हम जो ब्लाउज में मार्जिन देते हैं ना टाइट ढीला करने के लिए, वाली मार्जिन देंगे यहाँ पर, ठीक है। इतना होने के बाद दोस्तों एक चीज देखिएगा, यहाँ साइड से दोस्तों देखिएगा हम 4.5 इंच में निशान लगा रहे हैं। डॉट का निशान इनका 4.5 इंच में आएगा साइड से, और ऊपर से दोस्तों इसमें हम 10.5 इंच में निशान लगाएंगे। ये देखिएगा, ठीक है, 10.5 इंच में, ये साइड से 4.5 इंच में इस तरीके का एक डॉट का निशान लगाकर। अब यहाँ पर एक चीज देखिएगा दोस्तों, अब हमको शोल्डर कम करना है तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से दोस्तों इसको 2 इंच में एक निशान लगाएंगे और इस निशान को इस तरीके से देखिएगा ऐसा तिरछा निशान लगा लेंगे दोस्तों, इस तरीके से देखिए। यहाँ लिख लेते हैं दोस्तों, ये 48 का ब्लाउज है और कमर 45 की है।
दोस्तों इतना होने के बाद देखिएगा डॉट के पास से ना इसको जहां तक अपने को डॉट लेना है वहां तक पूरी तरह कट कर देंगे और इस तरफ से है ना कटिंग करेंगे, लेकिन वहां तक ना काट के इसको आधा इंच छोड़कर कट करेंगे दोस्तों, है ना। देखिएगा इस तरीके से आधा इंच छोड़कर इसको इस तरीके से दोस्तों ना ऐसा घुमा लेंगे। देखिए दोस्तों अपने को जो डॉट की मार्जिन देनी ना 1.25 इंच की मार्जिन देनी है इसमें। देख लीजिए 1.25 इंच की मार्जिन अपने को निकालनी है डॉट की इस साइज में। दोस्तों जहां पर ये घूमेगा वहां पर ले जाके इसको पिन अप कर लेंगे दोस्तों, और जहां पर ये जाएगा पॉइंट वहां पर ले जाकर इसको शोल्डर के पास इसको ले जाके मिला देंगे दोस्तों। ये देखिए इस तरीके से। और ये चेस्ट लाइन को पूरी तरह ऐसा लंबा खींच लेंगे दोस्तों, देखिए। और यहाँ पर हम चेस्ट नाप लेंगे। देखिएगा 48 का चौथा हिस्सा 12 इंच, ये देखिए इस तरीके से जहाँ पर आ रहा है दोस्तों उसको पॉइंट को मिला लेंगे। ये यहाँ पर आ रहा है, ये मार्जिन का भी निशान हम आगे बढ़ा लेते हैं, देखिए ठीक है। ये चेस्ट का निशान हो गया दोस्तों। अब दोस्तों क्या करेंगे, देखिए चेस्ट और कमर की निशान को हम मिला लेंगे इस तरीके से। ये मार्जिन का निशान हो गया दोस्तों। अब दोस्तों आर्मोल का शेप दोस्तों देखिएगा इस तरीके से देंगे। देखिए कॉरिकल की मदद से बढ़िया सा शेप दे देंगे दोस्तों। दोस्तों देखिएगा आर्मोल अगर मैं नाप के बताऊं ना दोस्तों, देखिएगा ये आर्मोल बिल्कुल देखिएगा 10.5 इंच आर्मोल आ रहा है दोस्तों। देखिएगा 21 इंच का आर्मोल दोस्तों, अगर नहीं आता तो उसको नीचे भी खसका सकते थे। अब यहाँ पर एक चीज देखिएगा, ये शोल्डर जो रहेगा ना दोस्तों 3 इंच का अपने को शोल्डर निकालना है, ये देखिएगा, क्योंकि 2.25 इंच का शोल्डर बनेगा, बाकी दबाव के लिए है दोस्तों। ये बाकी का अपना गला बन जाएगा। तो दोस्तों इसको पहले कट कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। देखिएगा शेप कितना प्यारा निकला है इसमें दोस्तों। इसको हम अब कपड़े में कट करेंगे। देखिएगा ये कपड़ा अपना, ये देखिए इस तरीके से कपड़ा है अपना। इसको काटने के लिए इसको हल्का आयरन करके दोस्तों देखिएगा बैक पल्ले को, पेपर वाली जो बैक पल्ला अपने को इसके ऊपर ऐसा अपने को जमाना है। नॉर्मल ब्लाउज है, आगे हुक वाला दोस्तों, चोली कट ब्लाउज है ये। तो बैक पल्ले को देखो इस तरीके से हम जमा लेंगे।
ये देखिए ये डॉट का निशान निकल गया। ये देखिए ये अपना कमर का निशान निकल गया, ये शोल्डर का निशान हो गया, ये गले का निशान हो गया, ये आर्मोल का निशान। बिल्कुल उस तरीके से इसको छाप कर बिल्कुल निशान उतार लीजिए। ये मार्जिन का निशान हो गया। दोस्तों इस निशान को पूरी तरह उतार लेते हैं। देखिएगा ये सिलाई का निशान हो गया, ये अपना पहले मार्जिन का, ये सिलाई का निशान, ठीक है। ये आर्मोल का भी हम निशान उतार लेते हैं, लिख लेते हैं 48, 45। दोस्तों ये अपना गला है दोस्तों, देखिएगा गला 10.5 इंच का गला है दोस्तों। ये देखिए 10.5 इंच का गला। इस तरह बॉक्स बनाकर दोस्तों ऐसा राउंड शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से राउंड शेप दे देंगे। दोस्तों देखिएगा अपना बैक पल्ले का निशान उतर चुका है, इसको हम कट कर लेते हैं दोस्तों। देखिएगा कमर भी कितना बढ़िया बैठा है, शोल्डर भी कितना बढ़िया बैठा है। इस ब्लाउज की फिटिंग बहुत अच्छी आती है दोस्तों इसकी। अगर आप लोग टेलर हो ना दोस्तों, इसी तरह का ऐसे ब्लाउज काटा कीजिए, फिटिंग बहुत अच्छी आती है इसकी। दोस्तों अपना बैक पल्ला कट हो चुका है। देखिए अपना बैक पल्ला कट हो चुका है। फ्रंट पल्ला काटने के लिए देखिए किनारी वाला पल्ला अपने तरफ जमाएंगे इस तरीके से, और इसको बैक पल्ले को क्या करेंगे दोस्तों, ये जो डॉट रहता है ना बैक पल्ले का, इसकी जो मार्जिन रहती है हम पहले निकाल लेंगे, क्योंकि हमारी कटिंग इतना फिक्स कटिंग रहती है। तो ये डॉट को पहले हम लगा लेंगे दोस्तों। चाहे आप सिलाई कर लीजिए, मैं प्रेस से दबाकर इसको पिनअप कर लूँगा इसको। देखिए दोस्तों ये हुक आई की मार्जिन हो गई अपनी। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज देखिए कि नीचे अपने को आधा इंच की मार्जिन देनी है, इसमें नीचे अपने को मार्जिन देनी है आधा इंच की। बाकी बिल्कुल सेम बिल्कुल वैसी का वैसी कटेगा दोस्तों। देखिएगा इसको, बाकी बिल्कुल आप निशान लगा के काट लीजिए या डायरेक्ट काट लीजिए।
ये गले का पॉइंट लगा लेते हैं दोस्तों, ये चेस्ट का भी निशान लगा लेते हैं दोस्तों। देखिएगा पॉइंट दोस्तों, देखिएगा इसको अभी उठा लेते हैं हम। अब यहाँ पर देखिएगा हुक आई पट्टी के लिए मार्जिन हम दे रहे हैं। ये सिलाई का निशान हो गया दोस्तों, ये आर्मोल का निशान हो गया दोस्तों, ये देखिए ये गले का निशान हो गया दोस्तों। अब दोस्तों एक चीज देखिएगा, हम चोली कट ब्लाउज की कटिंग कर रहे हैं, पुराने ब्लाउज के अनुसार काटेंगे दोस्तों। तो दोस्तों देखिएगा पुराना ब्लाउज हम इस तरीके से पहले है ना ऐसा जमा लेते हैं और देखिएगा शोल्डर से जो योक की जो लंबाई रहती है ना दोस्तों पुराने ब्लाउज से निकल जाती है। इस तरीके से नाप लेंगे दोस्तों। देखिएगा 12 इंच में ये आ रहा है, देखिए शोल्डर से तो 12 इंच आ रहा है और ये जो साइड का जो है ना 4.5 इंच आ रहा है। तो हम दोस्तों ना शोल्डर से 12 है तो हम 13 इंच में एक निशान लगा लेंगे दोस्तों, क्योंकि आधा इंच ऊपर दबेगा आधा इंच नीचे दबेगा। देखिए इस तरीके से 13 इंच में एक निशान लगाकर दोस्तों इसको एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे, ठीक है। अब दोस्तों एक चीज देखिएगा, अपनी जो यहाँ की जो ये जो लंबाई है ये 13 इंच है, ठीक है। अभी जो साइड का दोस्तों अपने को जो योक बनाना था ना, देखिएगा चोली अपनी है ना 7 इंच की बनेगी और योक जो रहेगा ना दोस्तों 4.5 इंच का बनेगा इसका। ये देखिएगा 4.5 इंच का योक बनेगा। तो 4.5 का योक बनाना है ना दोस्तों, तो हम आधा इंच दबाव लेकर इसको 5 इंच में हम निशान लगाएंगे, क्योंकि इसकी मार्जिन हम निकाल लेंगे अभी। देखिए इस तरीके से इसकी मार्जिन निकल जाएगी। और दोस्तों अगर हम गले का भी निशान लगाते हैं तो देखिएगा, पहले मैं आप लोगों को चोली और इसको नापना बता रहा हूँ। देखिएगा चोली देखो 7 इंच की चोली है दोस्तों, देखिए परफेक्ट 7 इंच की चोली है और ये टोटल 4.5 इंच है, ठीक है। इसको समझिए दोस्तों, है ना। और अगर गले का भी निशान देखते हैं ना दोस्तों, देखिए गले से जो योग है ना दोस्तों 4 इंच में है, लेकिन हम थोड़ा 4.5 इंच में लगाएंगे, 4.5 5 के बीच में लगाते हैं दोस्तों इसको। और गला दोस्तों देखिएगा 7.5 इंच का गला है, ऐसा बॉक्स बनाकर दोस्तों देखिएगा ऐसा गोल शेप दे देंगे, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों ना इसको ऐसा राउंड घुमा लेंगे, और दोस्तों इसको थोड़ा सा है ना, थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ये यहाँ से आएगा दोस्तों, ठीक है, तो शेप अच्छा आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों देखिएगा आगे की गहराई भी हम निकाल लेते हैं, देखिए, ठीक है। देखिए अपना ये क्लियर हो गया। अब योक जो रहेगा ना दोस्तों, यहाँ पर 0.75 इंच ऊपर चढ़ाकर चोली का जो सेंटर रहता है ना दोस्तों, वहां से ऐसा राउंड शेप देंगे और यहाँ पर आधा इंच ऊपर की ओर चढ़ा देंगे दोस्तों। देखिए इसे फिटिंग बहुत अच्छी आती है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। इसको कट कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों लाइक जरूर कीजिए वीडियो को, वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, आप लोग लाइक पक्का कीजिए, जरूर कीजिए। जो नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। देखो अपना शेप कितना प्यारा निकला है दोस्तों, देखिए ये देखिए चोली का शेप देखो कितना प्यारा निकला है दोस्तों, देखिए, ठीक है दोस्तों। देखिएगा ये जो चोली है, अब अपने को स्टैंडर्ड चोली निकालनी है दोस्तों, ठीक है। स्टैंडर्ड चोली निकालने के लिए दोस्तों देखिएगा किस तरीके से हम काटेंगे। पुराने चोली के हिसाब से कपड़ा हम इस तरीके से रैप कपड़ा लेंगे तिरछा, देखिए ऐसा तिरछा कपड़ा रहना चाहिए दोस्तों, और इसको इस तरीके से चोली को ऐसा तिरछा जमाएंगे दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज देखिएगा, अपने को जो डॉट लगाना है ना, पुराने ब्लाउज से ही अपने को डॉट निकल जाएगा। तो दोस्तों ऐसा ब्लाउज को उल्टा रखकर देखिए, इस तरीके से उल्टा रखकर देखिए, ये देखिए इसमें अपने की डॉट का निशान निकल जाएगा, कितने इंच का डॉट है। तो दोस्तों देखिएगा ये जो डॉट है ना दोस्तों, 2 इंच का डॉट है दोस्तों, देखिएगा 2 इंच का डॉट है ये। और अगर ये चोली की लंबाई भी नापते हैं ना दोस्तों, देखिएगा यहाँ पर अपना 6 6.25 इंच आ रहा है। और ये टोटल दोस्तों ना चोली 9.5 इंच की चोली है लंबाई में। तो दोस्तों अब यहाँ पर इसको देखिएगा किस तरीके से अरेंज करेंगे हम। दोस्तों यहाँ पर देखिएगा अपनी मार्जिन अपनी चोली की निकालनी है तो 2 है तो हम 2.5 इंच में यहाँ पर निशान लगाएंगे। देखिए 2.5 इंच में हम निशान लगाएंगे दोस्तों, क्योंकि 2 इंच का डॉट हो गया। और दोस्तों यहाँ पर अपनी मार्जिन ले चुके थे, इसलिए हम यहाँ पर 2 इंच का यहाँ पर ये लेंगे। और यहाँ से ऊपर से दोस्तों इसको 9.5 इंच में नापेंगे दोस्तों, सेंटर से उसको इस तरीके से रखकर दोस्तों देखिए कैसा निशान लगाकर। और यहाँ पर दोस्तों देखिएगा मार्जिन लेते हुए देखिएगा गले के पास ले जाकर मार्जिन लेते हुए ऐसा मिला देंगे दोस्तों।
और यहाँ पर दोस्तों मार्जिन है अपने तो गले के पास ले जाकर मिला देंगे और गला तो बिल्कुल वैसी का वैसी रहेगा। देखिए अपनी सब मार्जिन निकल गई। अब यहाँ से सेंटर लेकर दोस्तों यहाँ से दोस्तों देखिएगा इस तरीके से घुमाएंगे दोस्तों, यहाँ से इस तरीके से ऐसा राउंड घुमाएंगे दोस्तों। देखिएगा इस तरीके से ऐसा राउंड घुमाकर ऐसा शेप दे देंगे दोस्तों। देखिए इस तरीके से। और दोस्तों अगर मैं आप लोगों को पुराने ब्लाउज के हिसाब से बताऊँ तो देखिएगा चोली को अगर हमेशा इस तरीके से सामने रखकर इस तरीके से इसको देखकर अगर निशान लगाएंगे ना, आपकी ब्लाउज कभी नहीं बिगड़ेगा, बिल्कुल सही फिटिंग आएगी। और दोस्तों इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा, ये जो इसका डॉट का जो निशान लगाएंगे इस तरीके से ऐसा सेंटर लेकर ऐसा जमा कर दोस्तों अपनी जो चोली है ना 7 इंच की चोली है, देखिएगा 7 इंच की चोली है, तो ऐसा दबाव निकाल कर मार्जिन निकाल कर दोस्तों यहाँ से देखिएगा इतना अपने को 3.5 इंच बीच में नापना है दोस्तों, है ना। 3.5 इंच बीच में नाप कर दो इंच के अपना डॉट आ जाएगा, 2 2.25 इंच का डॉट है दोस्तों देखिएगा। और इसकी जो चोली की डॉट की ऊंचाई है ना 3.5 इंच है, तो 3.5 इंच में ऐसा निशान लगाकर दोस्तों इस तरीके से देखिएगा ऐसा पॉइंट लगा लेंगे। पॉइंट लगाकर दोस्तों देखिएगा ये डॉट को हम इस तरीके से अभी दबा लेते हैं और चोली को देखते हैं किस तरीके से उठेगा। देखिए दोस्तों चोली कितनी प्यारी उठी है दोस्तों, देखिएगा इसमें फिटिंग बहुत अच्छी आएगी दोस्तों। देखिए इस तरीके से दोस्तों अगर मैं इसको आप लोगों को जमा कर बताऊं ना दोस्तों, देखिएगा बैक पल्ले के ऊपर हम इसको जमाते हैं। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से ये अपनी योग हो गई दोस्तों। देखिए ये अपनी दोस्तों, ये देखिए ये अपनी चोली हो गई। देखिए दोस्तों अपनी चोली हो गई और ये अपनी योग पट्टी हो गई दोस्तों। देखिएगा शेप कितना प्यारा लगा है दोस्तों। देखिए ये देखिए इस ब्लाउज की फिटिंग बहुत अच्छी आएगी दोस्तों। ये देखिए इस तरीके से आप निशान लगा लीजिए, एकदम क्लियर है दोस्तों। दोस्तों आप लोग इस तरीके से कटिंग करेंगे, फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। खासकर उन टेलर दुकानों के लिए वीडियो मैं बनाया हूँ जिनको कटिंग करने में बहुत प्रॉब्लम जाती है, क्योंकि दुकानों में हर तरीके की ब्लाउज बनने के लिए आते हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरह काटा कीजिए। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। जो नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय भारत।